Hello and welcome to your favourite channel BRAINO SOLUTIONS। देखो बच्चों, आज हम करेंगे Question number 14। ठीक है, ये कह रहे हैं कि इस फिगर में तुम्हारे पास A P is parallel to B Q, B Q C R के पैरेलल है, तो तुमको प्रूव करना है the triangle A Q C, इसका जो एरिया है वो इसके एरिया के बराबर है पी बी आर। तो देखो बच्चों, हम क्या कह सकते हैं यहाँ पे, देखो A P is parallel to B Q, तो मैं ए बी क्यू और बी पी क्यू इन दोनों को इक्वल एरिया प्रूफ कर देती हूँ। चलो वो हम शुरू करते हैं पहले। तो देखो area of A P A B Q is equal to area of P B Q. ऐसा क्यों हो जाएगा बच्चों? क्योंकि ये दोनों कौन सी बेस में, बी क्यू बेस में हैं और बिटवीन द सेम पैरेलल से ए पी और बी क्यू, इसलिए ये दोनों एरियाज तुम्हारे इक्वल हो जाएंगे। ठीक है, तो आप रीज़न क्या देंगे? रीज़न हमेशा दिया करो। ठीक है, they are on same base B Q and between same parallels. यहाँ पे पैरेलल्स क्या है? A P and B Q. ठीक है बच्चों, इसको तुम अपनी इक्वेशन 1 ले लो। ठीक है, this is your, suppose this is your equation 1। ठीक, अब तुम इस वाले इधर की तरफ आओ। देखो बच्चों, बी सी क्यू, ठीक, और बी आर क्यू, ये दोनों सेम बेस पर है, बी क्यू बेस पर नीचे की तरफ है, बिटवीन द सेम पैरेलल्स है, तो मैं कह सकती हूँ इन दोनों का एरिया भी सेम है। ठीक है, तो हम क्या कह सकते हैं, area of B C Q is equal to area of Q R B बोल सकते हैं। इसको तुम इक्वेशन सेकेंड ले लो। Reason is a must, reason तो लिखना ही है। ठीक, क्या लिखोगे? They are on same base B Q, ठीक है, एंड बिटवीन सेम पैरेलल्स। यहाँ पे पैरेलल्स क्या है? B Q and C R. ठीक है बच्चों, तो अब मैं यहाँ से क्या कह सकती हूँ, अब मैं क्या करूँगी, इन दोनों को ऐड कर देते हैं। ठीक है, एडिंग 1 एंड 2। ठीक, चलो ऐड करके हम यहाँ पर देखते हैं इसे, तो क्या हो जाएगा, area A B Q plus area B C Q. देखो बच्चों, इसका हमेशा ख्याल रखना कि राइट के साथ राइट ऐड होगा, लेफ्ट के साथ लेफ्ट, तो ऐसे रखना कि इधर का जो triangle है वो इधर के साथ ही ऐड हो, है ना, तभी तो तुम्हारा बन के आएगा। चलो इधर देखो, area P B Q plus area Q R B. ठीक है, अब देखो A B Q B C R Q क्या बन जाएगा ये बताओ, ये बन जाएगा ए क्यू सी।
ठीक है, यहाँ पर आ जाओ, P B Q plus B R Q क्या बनेगा, ये बनेगा पी बी क्यू। सिंपल था ये वाला क्वेश्चन, है ना, तो मैं ऊपर वाला इरेज कर दूँ ज़रा सा, तुम लोग को आराम से नज़र आ जाएगा। ठीक है, ये मैं इरेज कर देती हूँ। ठीक है, क्लियर है, आसानी से हुआ। अब आ जाओ तुम इसके क्वेश्चन नंबर 15 पर। अब आ जाओ बच्चों क्वेश्चन नंबर 15 पर। ठीक है, यहाँ पर क्या है, तुम्हारे पास एक क्वाड्रिलेटरल है ए बी सी डी। ठीक, ये इसके डायगोनल्स ऐसे इंटरसेक्ट कर रहे हैं कि area of A O D equal to area of B O C. तुम्हें इसे ट्रिपेजियम प्रूफ करना है। तो देखो बच्चों, जब भी ट्रिपेजियम प्रूफ करना होगा तो क्या करना होगा तुम्हें, इस एक लाइन को पैरेलल प्रूफ कर दो दूसरे के, ठीक है, वो ट्रिपेजियम हो जाएगा। ठीक है, क्लियर है। तो ये भी पता होना चाहिए स्क्वायर है तो क्या प्रूफ करना है, रेक्टेंगल है तो क्या प्रूफ करना है। ठीक है, चलो अब यहाँ पर देखो बच्चों, हमको गिवन है that area of A O D is equal to area of B O C, ये तुमको गिवन है। ठीक है, दिस इज गिवन। ठीक है, चलो अब हर चीज़ का रीज़न लिखा करो, जो स्टेटमेंट लिख रहे हो उसका पता होना चाहिए भाई ऐसा क्यों हुआ है। ठीक, अब क्या करूँगी मैं, दोनों में ये वाला एरिया देखो बच्चों कॉमन नज़र आ रहा है मुझे, ए ओ बी, अगर एक एरिया है यहाँ पर, मैं इसको दोनों की तरफ ऐड करती हूँ। ठीक है, अब देखो क्या होगा उससे, adding area A O B to both the sides. ठीक है, उससे क्या होगा बच्चों, ए ओ डी में अगर मैं क्या ऐड करूँ ज़रा सा, A O D plus area A O B, देखो ज़रा क्या होगा इससे, area B O C plus area A O B. ठीक है, अब देखो A O D plus A O B क्या बनेगा, ये बनेगा तुम्हारे पास एरिया ए बी डी। ठीक, इधर की तरफ आ जाओ, यहाँ पर बी ओ सी में तुम ये वाला एरिया ऐड कर दो, एरिया तो क्या बनेगा, ए बी सी बनेगा नहीं बनेगा। अब तुम ये देखो बच्चों, ए डी बी और ए बी सी किस पर है, they are on same base A B. ठीक है, सेम बेस पर हैं दोनों ट्राइंगल्स, ए बी पर हैं, दोनों के एरिया इक्वल हैं। This implies that A B is parallel to D C. हमने पढ़ा है नहीं पढ़ा है कि जब दो ट्राइंगल्स एक बेस पे होते हैं, इनके एरिया सेम होते हैं, तो क्या होते हैं, they are between the same parallels. ठीक है, क्लियर। इसका एक तरीका और है, क्या कर सकते थे तुम, इन दोनों ट्राइंगल में इस वाले ट्राइंगल को ऐड कर देते, ठीक है, तो तुम्हारी ये क्या बन जाती, बेस कॉमन बेस डीसी बन जाती। One and the same thing, जैसे चाहो वैसे कर लो इस क्वेश्चन को। ठीक है, आई होप अच्छे समझ में आया होगा। अब आ जाओ तुम क्वेश्चन नंबर 16 पर।